हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे आप सभी? एक बार फिर से स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों सबसे पहले तो आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। एक बार फिर से हम यहाँ पे देखने वाले हैं उत्तराखंड जो है स्वास्थ्य विभाग में लेटेस्ट जो है वैकेंसी की अपडेट। तो बहुत बड़ी अपडेट इसको हम कह सकते हैं। एक बार फिर से यहाँ पे जो है उत्तराखंड स्वास्थ्य विभाग में एक और बड़ी भर्ती को लेकर यहाँ पे बड़ा अपडेट आ चुका है। इससे पहले हमने नर्सिंग ऑफिसर भर्ती यहाँ पे जो है लगातार अपडेट देखा, चाहे वो पंद्रह सौ चौंसठ भर्ती की बात कर ले या फिर जो आने वाली जो भर्ती है चौदह सौ छिहत्तर पदों पर नर्सिंग ऑफिसर की बात कर लेते हैं, दोनों के ऊपर हमने अपडेट दिया। और एक और अपडेट जो है यहाँ पे उत्तराखंड सरकार की तरफ से सभी जो है स्वास्थ्य विभाग में इन कर्मचारियों के लिए बड़ा अपडेट। तो सीधे हम इसका जो है एडवर्टाइजमेंट देखने वाले हैं, विज्ञापन देखने वाले हैं। आ, जो है कल जो है आयोग की तरफ से इसका विज्ञापन जारी किया गया है। ये ये जो विज्ञापन जारी किया गया है स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला परीक्षा 2024 के लिए यहाँ पे जारी किया गया है, यानी एएनएम के पदों पे यहाँ पे जो है विज्ञप्ति जारी की गई है हाल फिलहाल में लेटेस्ट वैकेंसी है। और मैंने पहले भी आपको बताया था और मंत्री जी की तरफ से जो है उत्तराखंड के जो स्वास्थ्य मंत्री है डॉक्टर धन सिंह रावत, उनकी तरफ से भी लगातार ये जो अपडेट आ रही थी कि जो है जल्द ही एएनएम के पदों पर यहाँ पे विज्ञप्ति जारी की जाएगी। हाँ, और फिलहाल यहाँ पे विज्ञापन जारी हो चुका है जो कि तीन सौ इक्यानवे पदों के लिए यहाँ पे जो है ये भर्ती आई हुई है। इंपॉर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं कि कब से कब तक आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। तो एक फरवरी से एक फरवरी यहाँ पे इन्होंने विज्ञापन को प्रकाशन प्रकाशित किया था। आप जो है इसमें आवेदन कर सकते हैं तेरह फरवरी से और आवेदन करने की लास्ट डेट है चार मार्च। ठीक है, चार मार्च इसकी लास्ट डेट रहेगी। तेरह फरवरी से चार मार्च के बीच में आप आवेदन जो है कर सकते हैं। अब जो तीन सौ इक्यानवे जो पद टोटल निकले हुए हैं इस पर हम देख लेते हैं कि किस कैटेगरी में कितने पदों के लिए यहाँ पे विज्ञापन में जो है विज्ञप्ति जारी हुई है। तो सबसे पहले तो लेवल तीन का यहाँ पे आपको वेतनमान दिया जाएगा, जो सैलरी रहेगी आपकी लेवल थ्री की, जिसमें इक्कीस हज़ार सात सौ से sixty nine thousand one hundred का जो लेवल है। देखिए अनुसूचित जाति के सत्रह पद यहाँ पे हैं इस विज्ञापन में, अनुसूचित जनजाति के ग्यारह, ओबीसी के छब्बीस, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अड़तीस और जनरल कैटेगरी के दो सौ निन्यानवे पद यहाँ पे जारी किए गए हैं। अब हम जिलेवार, ठीक है, किस जिले में कितने पदों पे विज्ञापन जारी हुआ है और कितने पद खाली हैं और कैटेगरी सब कैटेगरी वाइज भी हम देखेंगे। सबसे पहले अगर हम अल्मोड़ा की बात कर लेते हैं, अल्मोड़ा में कुल तैंतालीस पदों पे जो है जो है वैकेंसी यहाँ पे निकली हुई है, जिसमें कि अड़तीस जनरल के हैं, पाँच ईडब्ल्यूएस के हैं। बागेश्वर जिले में तेरह पद हैं, जिसमें कि दस जनरल के हैं, दो ईडब्ल्यूएस का है, एक अनुसूचित जाति का है, अनुसूचित जनजाति का है। ठीक है, चमोली जिले में बत्तीस पद निकले हैं, जिसमें सत्ताईस जनरल के हैं, तीन ईडब्ल्यूएस के हैं, दो अनुसूचित जाति के हैं। चंपावत में तेरह पदों पे विज्ञापन निकला हुआ है, जिसमें कि आठ जनरल के हैं, एक ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का है और तीन पद अनुसूचित जाति का, एक अनुसूचित जनजाति का। देहरादून में सत्तावन पद यहाँ पे निकले हुए हैं, जिसमें कि अड़तालीस जनरल के हैं, छः ईडब्ल्यूएस के हैं, तीन जो है अनुसूचित जनजाति के पद हैं, ठीक है। हरिद्वार में देखें तो नौ पद यहाँ पे निकले हैं, ठीक है। इसी तरीके से नैनीताल में चौवालीस पद हैं, पौड़ी में चौंसठ पदों के लिए है, पिथौरागढ़ में सत्ताईस, रुद्रप्रयाग में सात पद हैं, टिहरी गढ़वाल में अट्ठाईस पद हैं, उधम सिंह नगर में चालीस, उत्तरकाशी में चौदह। तो कुल तीन सौ इक्यानवे पदों पे यहाँ पे विज्ञप्ति जारी हुई है, जिसमें कि जनरल के दो सौ निन्यानवे पद हैं, ठीक है। बाकी जो है पद जो है अन्य कैटेगरी के हैं। अब यहाँ पे हम जो देखने वाले हैं शैक्षिक अर्हता, यानी कि जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो इसके लिए आपके पास में क्या होना चाहिए। देखिए, भारतीय नर्सिंग परिषद नई दिल्ली द्वारा समय समय पर निर्धारित शैक्षिक योग्यता एवं उक्त के अनुरूप जो बेसिक स्वास्थ्य कार्यकर्ता प्रशिक्षण को ट्रेनिंग, जिसमें कि सिक्स मंथ का जो प्रसव प्रशिक्षण सम्मिलित है, ये आपने सफलतापूर्वक किया हो। तो जिन्होंने एएनएम किया है उनको पता है, तो जब आप एएनएम करते हैं तो आपके साथ में ये सिक्स मंथ का कोर्स भी उसी में इंक्लूड रहता है, ठीक है, तो वो आपके पास में होगा। दूसरा यहाँ पे देखिए आपका उत्तराखंड नर्सिंग मिडवाइफ काउंसलिंग में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, यानी कि दो चीज़ें हैं, एक तो आपके पास में एएनएम का आपने डिप्लोमा किया हो, दूसरा आपका उत्तराखंड में उत्तराखंड नर्सिंग काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। तो अदर स्टेट वाले इस फॉर्म को भर सकते हैं, नहीं भर सकते, आगे हम देखेंगे विज्ञापन में और क्या-क्या शर्तें यहाँ पे रखी गई है। फिलहाल तो यहाँ पे देखिए एक शर्त आपने यहाँ पे देख ली, उत्तराखंड नर्सिंग काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। अब यहाँ पे ये देखिए, अभ्यर्थी के पास उत्तराखंड नर्सिंग मिडवाइफ काउंसलिंग देहरादून में ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि तक परमानेंट या रिन्यूअल रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि के पश्चात जारी किए गए प्रमाण पत्र यहाँ पे मान्य नहीं होंगे। यानी कि जो आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए उत्तराखंड नर्सिंग काउंसलिंग में, वो जो विज्ञापन जो जारी किया गया एक फरवरी को, इस तिथि तक आपके पास में आपका जो है वैलिड रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। यानी कि अगर आपने रिन्यू किया है तो वो एक फरवरी से पहले का होना चाहिए या एक फरवरी या उससे पहले का होना चाहिए। कुल मिला के एक फरवरी के बाद अगर आप अपना रजिस्ट्रेशन करते, रिन्यू करते तो वो यहाँ पे वैलिड नहीं होगा, ठीक है। ऐसे कैंडिडेट को डिस्क्वालीफाई किया जाएगा, वो एलिजिबल नहीं है फॉर्म भरने के लिए। एज जो है अठारह वर्ष से बयालीस वर्ष के बीच में, और जो एज जो कैलकुलेशन की जो निश्चायक तिथि है वो एक जुलाई दो हज़ार, एक जुलाई दो हज़ार तेईस को आपकी एज मिनिमम अठारह वर्ष और मैक्सिमम बयालीस वर्ष होनी चाहिए, ठीक है। बाकी जो है आरक्षण के अनुसार जो विभिन्न कैटेगरी में जो छूट दिया जाता है वो आपको दिया जाएगा उत्तराखंड शासनादेश शासनादेश अनुसार, ठीक है। और बाकी यहाँ पे ये एज में रिजर्वेशन है और कैटेगरी सब कैटेगरी वाइज जो भी रिजर्वेशन दिया जाता है वो यहाँ पे आपको दिया जाएगा, ठीक है। अब चयन प्रक्रिया बात कर लेते हैं, तो क्योंकि चयन प्रक्रिया आपको पता ही है सीनियरिटी वाइज यहाँ पे होता है, तो जो सीनियरिटी वाइज होता है इसमें आपका ईयर वाइज सीनियरिटी वाइज, जिसमें कि आपके मार्क्स को देखे जाते हैं, जो आपके क्वालिफिकेशंस मार्क्स होते हैं, एकेडमिक्स जो आपके क्वालिफिकेशंस होते हैं उनके मार्क्स के आधार पे और सीनियरिटी वाइज के आधार पे यहाँ पे सिलेक्शंस आपका किया जाता है। बाकी इसमें फ़ीस की बात कर लेते हैं, कितना फ़ीस यहाँ पे लिया जा रहा है। तो यहाँ पे जनरल के लिए तीन सौ रुपये फ़ीस है, ओबीसी के लिए तीन सौ है, अन्य कैटेगरी के लिए डेढ़ सौ डेढ़ सौ रुपये यहाँ पे फ़ीस रखी गई है, ठीक है। तो जो एप्लीकेशन फॉर्म भरने का जो शुल्क है वो तीन सौ रुपये जनरल ओबीसी के लिए है, बाकी डेढ़ सौ रुपये अन्य कैटेगरी के लिए है। अब इसमें देखिए जब आप फॉर्म भरेंगे तो इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको देखनी है, ठीक है। पिछली बार भी जब जो 850 पदों पे जो विज्ञापन जारी हुआ था एएनएम के पदों पे, उसमें भी बहुत सारी मिस्टेक्स जो है कैंडिडेट ने करी थी, जिस वजह से उनके जो फॉर्म थे वो क्या हो गए थे, बाद में रिजेक्ट हो गए थे। ऐसे कैंडिडेट भी हमने देखे थे कि जिनका चयन होना चाहिए था लेकिन उन्होंने क्या कर दिया था, फॉर्म को गलत फिल कर दिया था, जिस वजह से उनके फॉर्म आयोग ने रिजेक्ट कर दिए थे। तो इस बार ये गलती आपको नहीं करनी है। बाकी फॉर्म के ऊपर एक प्रॉपर अपडेट जो है आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी कि इस तरीके से आपको अपना फॉर्म फिल करना है।